अस्सलाम अलाइकुम डियर स्टूरेंट्स चैप्टर एट चाइनाज वे टू प्रॉग्रेस यानी चाइना तरक्की की रह पर इस चैप्टर की समरी कल की लक्षर में देखी आज चलते हैं टेक्स्ट की तरफ चैप्टर एट चाइनाज वे टू प्रॉग्रेस चाइना ने तरक्की का सफर कैसे किया इस सरह जब चाइना आज़ाद हुआ उसे मुश्किलात का सामना करना पड़ा और फिर कैसे वक्त की साथ-साथ चाइना के हालात में तबदीली आई फिर्स्ट पैराग्राफ में दिखते हैं वो वक्त जब चाइना आज़ाद हुआ चाइना की साथ वेस्टरन कंट्रीज का क्या बिहिवियर था वेस्टरन कंट्रीज ने किस किसम का स्लूप चाइना की साथ रखा इसके बारे में दिखते हैं फर्स पॉइंट में मैंने पेराग्राफ के स्टार्ट की एक लाइन और अंड की मेंशन की है सेकंड पॉइंट दिखते हैं पार ट्वेंटी टू येर्स तक्रीबन बाइस साल चाइना ले फॉर्गेटर चाइना को भुलाया गया चाइना को इग्नोर किया गया 1949 में चाइना आजाद हुआ उसके बाद तक्रीबन बाइस साल तक चाइना के वजूद को इस तहां भुलाया गया जैसे वो इस दुनिया में है ही नहीं चाइना का कोई वजूद ही नहीं है Western countries ने किसी किसम की importance चाइना को ना दी China faced Western ignorance and rigid behavior चाइना ने मखर्पी मुमाले की ignorance को बरदाश किया उनके सख्त मिज़ाज को बरदाश किया उन countries ने चाइना के साथ सिख सम का कोई relation ना रखा हता कि चाइना को तस्लीम तक ना किया लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ चाइना तरक्की की रह पे आगे बढ़ता गया यहां तक कि मखर्पी मुमाले को मजबूर हो गए चाइना को तस्लीम करने पर उसे एहमियत देने पर तकरीपन बाइस साल बात दुनिया के तीसरे बड़े मुल्ख को तस्लीम किया गया राइचर कहता है इसके पीछे डिफ्रेंट रीजन्स हो सकते हैं मेबी चाइना इंट्रोड्यूस्ट दिस्माइल पॉलिसी हो सकता है चाइना ने खुद ही खंदा पेशानी के हिकमते अमले मुतारिफ करवाई यानि शायद चाइना खुद आगे बढ़ा चाइना ने खुद ही उन्हें गले से लगाया रीजन जो भी था तकरीबन बाइस साल बाद वेस्टरन कंट्रिस ने चाइना को एकसप्ट किया और इसे एहमियत दी इसकदर एहमियत दी कि राइटर चाइना है कि मखर्बी मुमालिक से विजिट्स इसकदर दोरे हुए इसकदर वहां के ओफिसर्स विजिट पे आए यू लगता था कि चाइना के सरवरा का हाथ उन्हें मिला मिला के हैं वो ठक जाएगा बट देर वर मैनी विजिट्स फ्रम वेस्टरन कंट्रिस वेस्टरन कंट्रिस से बहुत ज़्यादा विजिट हुए राइटर ने ये चोटी सी एक्जम्पल दी कि अगर उन तमांतर वफूद से तमांतर आफिसर्स से चाइना का सरवरा मिलता हैंड शेक करता तो जरूर उसके हाथ को तकलीफ होती और उसकी आँखें कैमरे के चका चौन रोशनियों से चुंधिया जाती फर्स्ट पाराग्राफ में प्राइटर ने बताया ये कि तकरीबन बाइस साल तक चाइना के वजूद को तस्लीम ही ना किया गया बाइस साल चाइना ने मगर्पी मुमाले के इग्नोरिंस को उनकी सखत बहेविर को बरदाश्ट किया दुनिया की तीसरे बड़े मुल्क को बाद में तकरीबन बाइस साल बाद अकसाप्ट किया गया इसका रीजन शायद यही है कि चाइना खुद है आगे बड़ा रीजन जो पे है उसके बाद मगर्पी मुमालिक ने चाइना को बहुत ज्यादा एहमियत दी यहां तक कि उनके विजिट्स चाइना के सरवरा के लिए मुश्किल बन सकते थे यानि इतनी ज्यादा विजिट्स हुए इतनी ज्यादा वफ़ूत मुलाकात के लिए आए कि चाइना के सरवरा के लिए मैनेज करना भी एक बड़ा कुर्सन मार्क था ये तो है first paragraph, अब चलते हैं second paragraph की तरफ Second paragraph First point में मैंने paragraph की lines mention की है Second point दिखते हैं Second paragraph में writer कहता है China was put outside of United Nations United Nations यनि अक्वामे मुताहदा से बाहर चाइना को रखा गया चाइना को अक्वामे मुताहदा का रुकन ना बनाया गया ये चाइना की साथ मगर्पी मुमालिक का rigid behavior शो करता है Later there was a long list of awaited countries शुरू में चाइना की साथ इस किसम का behavior रखा गया कि उसे अक्वामे मुताहदा का member है नहीं बनाया गया लेकिन बात में चाइना को तस्लीम करने वाले चाइना को अक्वामे मुताहदा का हिस्सा बनाने वाले मुमालिक की फारिस बहुत लंबी थी Later there was a long list of awaited countries to recognize the people's republic of China चाइना को तस्लीम करने वाले अक्वामे मुताहदा का हिस्सा बनाने वाले मुमालिक की फारिस बहुत लंबी हो गई यानि second paragraph में मुगर्भी मुमालिक का behavior कि सहाथ चाइना के साथ तब्दील हुआ ये नज़र आता है अब दिखते हैं third paragraph Third paragraph First point में paragraph की lines mentioned है Second point दिखते है China has asiatic background and a painful colonial history China का asiatic background और China की history जो है वो बहुत ही तकलीफ दे है जब भी कोई एक नया मुल्क आजाद होता है जब भी एक मुल्क नए तरीके से अपना system स्टार्ट करता है तो definitely उसे मुश्किलात और मुसीपों का सामना करना पड़ता है In 1949, nation lived a hard life 1949 में यानि वो वक्त जब चाइना आजाद हुआ चाइना ने बहुत से problems का सामना किया मुल्क के आजाद होने के बाद शुरू के साल हमेशा struggling होते हैं शुरू का वक्त हमेशा मुश्किल होता है यहीं चाइना के साथ हुआ चाइना ने बहुत सख्त हाला देखे They lived like animals राइजर कहते हैं जब मैंने चाइना का विजिट किया तो चाइनीज पेपल ने मुझे पताया कि उस वक्त उन्होंने जानवरों से भे बतर जिदगी गुजारी फर्स पेराग्राफ स्टार्ड का वक्त हमने देखा कि किस तरहां चाइना को नाय मुल्क बनने के बाद भी 22 साल तक अग्नोर किया जाता रहा उसके बाद चाइना की अहमियत को तस्रीम किया गया लेकिन फिर भे चाइना यूनाइटिड नेशन से बाहर रहा अन्य हाओ वक्त गुजरने के साथ उन मुमालिक के फैरिस्ट में इसाफ़ा होता गया जो चाइना को तस्रीम करने लगे चाइना से तालुकात बनाने लगे इसके साथ अथर्ड पैराग्राफ में चाइना के बैक्ग्राउंड की बात हुई कि जब चाइना एक नए मुल्की हैसे से वुद्ध में आया उसे तिह सहाँ प्राफिरल और परिशानियों कर सामना करना पड़ा अब चलके दिखते हैं इडियम जी चप्टर देखा अब हम देखते हैं इडियम फर्स इडियम है आट वर्न्स विल्ट्स एंड यानि किसी के हवासों का बिकाप हो जाना बद हवास हो जाना I am at my wits and worrying about how to pay the bills इडियम आट दा बेक एंट कॉल आट दा बेक एंट कॉल का मतलब है किसी के इशारे पर होना The servant is at the bet and call of his master Third idiom at the eleventh hour यानि आखरी नम्हेपर He came to help me at the eleventh Fourth idiom Bed of roses यानि फूलों की सेच Life is not a bed of roses Fifth idiom है Before long यानि जन्द ही Before long all our friends will be here अब दिखते हैं छटा इडियम Briefly speaking Briefly speaking यानि मुक्तसर Briefly speaking I am not going there Seventh idiom है बढ़नि पॉस्टन ताजा तरीन मस्ला Dear NASA is the burning question of today Eighth idiom है बढ़नि पॉस्टन यानि जुपानि Try to learn this poem by heart Second last idiom by means of किसी की जरिये She got first division by means of hard work Last but not the least by way of By way of यानि बतार I said this by way of joke Hope so Chapters और इडियम समल जा गए All the best Allah Hafiz